पिछले पांच सालों में Congress की सरकार ने नशे के मामले में रत्ती भर भी कुछ नहीं किया, एक कदम नहीं उठाया। लेकिन इलेक्शन से पहले एक इलेक्शन स्टंट की तौर पे इन्होंने एक FIR करके ये दिखाने की कोशिश करी कि नशे की इस लड़ाई में चन्नी साहब ने मोर्चा फतेह कर लिया है। आम आदमी पार्टी ने पहले दिन एक्सपोज करके आपको यह बताया था कि सुखबीर सिंह बादल और चरणजीत सिंह चन्नी के बीच में एक सीक्रेट डील हुई है। इन दोनों का आपस में रिश्ता बहुत पुराना है। सिटी सेंटर घोटाले जो लुधियाने में हुआ था, उस समय चन्नी साहब का भाई उस स्कैम में एक अक्यूज्ड था, उसे छुड़ाने के लिए चन्नी साहब ने बादलों की मदद ली थी और आज बादलों ने चन्नी साहब की मदद ली और एक सीक्रेट डील के तहत इन लोगों ने फिक्स्ड मैच किया और एक इलेक्शन स्टंट वाली FIR दर्ज कराई, लेकिन आज तक Bikram Singh Majithia की गिरफ्तारी चन्नी सरकार ने नहीं करी। आज उस FIR को दर्ज हुए करीब करीब दो हफ्ते हो गए, लेकिन बीते दो हफ्तों में अक्यूज्ड को चन्नी सरकार ने गिरफ्तार नहीं किया। यह भारत के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि एक अक्यूज्ड अपनी अंतरिम जमानत, अग्रिम जमानत यानी कि एंटिसिपेटरी बेल की एप्लीकेशन एक लोअर कोर्ट में लगाता है, न्यायपालिका यानी कि कोर्ट उस एंटिसिपेटरी बेल को रिजेक्ट कर देती है, कह देती है कि आपको हम बेल नहीं देंगे, ये एंटिसिपेटरी बेल आपको नहीं मिलनी चाहिए। उसके बावजूद भी सूबे की पुलिस, स्टेट पुलिस अभी तक अक्यूज्ड को गिरफ्तार नहीं कर पाई। मैं आपको बता दूं कि यह एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है, हर स्टेट पुलिस का SOP है कि जैसे ही एंटिसिपेटरी बेल रिजेक्ट हो, इमीडिएट अरेस्ट होता है। Rejection of anticipatory bail is equal to immediate arrest.
ये पूरे भारत देश में हर सूबे में होता है, लेकिन Punjab एक ऐसा सूबा चन्नी साहब ने बना दिया जहां नशे के मामले में एंटिसिपेटरी बेल रिजेक्ट होने के बाद भी चन्नी साहब Bikram Singh Majithia को अरेस्ट नहीं कर रहे और ना ही करेंगे, क्योंकि चन्नी साहब की एक सीक्रेट डील है, चन्नी साहब की एक अंडरस्टैंडिंग है Bikram Singh Majithia के साथ और सुखबीर सिंह बादल के साथ। इनकी आपस में मैच फिक्सिंग है, रल मिल के ये लोग काम करते हैं। और इलेक्शन से कुछ हफ्ते पहले Punjab सूबे की आवाम की आंख में धूल झोंकने के लिए ये कमजोर एफआईआर और ये इलेक्शन स्टंट वाली एफआईआर दर्ज कराई गई। 20 दिसंबर को एफआईआर दर्ज हुई, आज 2 जनवरी हो गई, करीब करीब 2 हफ्ते बीत गए, लेकिन अरेस्ट नहीं हुआ। 24 दिसंबर को, 24 दिसंबर 2021 को एंटीसिपेटरी बेल रिजेक्ट होती है, यानी कि अग्रिम जमानत की याचिका खारिज करता है कोर्ट, लेकिन तब भी गिरफ्तारी नहीं होती, अरेस्ट नहीं होता। कहा जाता है कि अक्यूज्ड, अभियुक्त जो हैं वो फरार हैं, हम लुकआउट नोटिस जारी कर रहे हैं, हो सकता है कहीं हम उन्हें ढूंढ के गिरफ्तार कर लें, लेकिन शर्म की बात तो यह है कि अक्यूज्ड खुलेआम घूम रहा है और चन्नी सरकार Bikram Singh Majithia को ना गिरफ्तार करेगी ना करना चाहती है, क्योंकि चन्नी साहब की बादलों के साथ सेटिंग है। कल तस्वीरें आई सोशल मीडिया पर, न्यूज चैनलों पे दिखाई गई, हम सबने देखी कि कैसे अकाली दल के आगू Bikram Singh Majithia श्री हरमंदर साहब में नए साल के शुरू होने पर मत्था टेकते हैं, उनकी स्वर्ण मंदिर में अंदर जाते हुए की तस्वीरें, मत्था टेकते हुए तस्वीरें सारी सामने आती हैं। श्री हरमंदर साहब के आसपास भी सीसीटीवी कैमरे लगे हैं, टास्क फोर्स रहती है, पुलिस का घेरा है, लेकिन ना पुलिस ना सीसीटीवी कैमरों में चन्नी सरकार Bikram Singh Majithia को पकड़ पाती है।
और मत्था टेके भी अभी कई घंटे हो गए, अभी तक चन्नी साहब की सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया। एक बहुत ही सीनियर पुलिस अफसर ने हमें यह बताया है कि मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने अपनी Punjab पुलिस को यह हिदायत दी है, ये इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि Bikram Singh Majithia को गिरफ्तार नहीं करना है, सिर्फ एफआईआर कर कर छोड़ देना है, सियासत का फायदा, सियासी फायदा लेना है, उन्हें गिरफ्तार बिल्कुल नहीं करना। ये चन्नी साहब ने सीधे आदेश Punjab पुलिस को दिए। मैं आज आप सबके सामने ये बात कानून का जानकार होते हुए भी ये बात साफ तौर पे रखना चाहता हूं कि भारत के किसी सूबे में ऐसा नहीं होता कि एंटीसिपेटरी बेल खारिज हो जाए और गिरफ्तारी ना हो। यह एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है कि जैसे ही एंटीसिपेटरी बेल खारिज होती है इमीडिएट अरेस्ट होता है। लेकिन यहां चन्नी सरकार की ना मंशा है, ना इच्छा है और ना ही उनके पास पॉलिटिकल विल है Bikram Singh Majithia को गिरफ्तार करने की। चन्नी साहब और बादल साहब रल मिल के अपनी पचहत्तर पच्ची करके इस नशे का व्यापार चलाते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि चन्नी साहब को भी लगता है इस पूरे नशे के व्यापार का कुछ हिस्सा पहुंचता है, इसीलिए आज वो नशे के खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रहे। सौ दिन की रिपोर्ट कार्ड भले ही निकालते हैं, लेकिन सौ दिन में सौ जगहें अगर ऐसी गिनवा दे चन्नी साहब जहां Punjab में नशा बिकना बंद हुआ, ऐसी कोई सौ जगहें जहां नशे की बिक्री में गिरावट देखी गई हो। नशा हर गली हर मोहल्ले में चन्नी साहब से पहले जितना बिकता था, चन्नी साहब के मुख्यमंत्री बनने के बाद भी उतना ही बिकता है। नशे का व्यापार वैसे ही चल रहा है। Punjab के युवाओं की नसों में नशा वैसे ही उतारा जा रहा है और पचहत्तर पच्ची वाली कमीशनें सरकारों के पास और बड़े-बड़े आगुओं के पास, नेताओं के पास वैसे ही जा रही हैं। कुछ नहीं बदला, लेकिन लोगों की आंखों में धूल झोंकने के लिए यह एफआईआर करके बड़े-बड़े इश्तेहार अखबारों में, बड़ी-बड़ी एडवर्टीजमेंट अखबारों में चन्नी सरकार ने दी, चन्नी साहब ने दी कि नशा खत्म कर दिया मैंने, मैंने नशे की सबसे बड़ी मछली, सबसे बड़े मगरमच्छ को पकड़ लिया। अब Punjab में नशे का कोई समस्या नहीं है, नशे की कोई प्रॉब्लम नहीं। ये वही नेता हैं जो श्री गुटका साहब जी की कसम खाकर कहा करते थे कि हम Punjab से चार हफ्तों में नशा खत्म कर देंगे।
चन्नी साहब, चार हफ्ते छोड़िए, तीन महीने से ज्यादा हो गया आपकी सरकार बने, आपको मुख्यमंत्री बने, कोई एक जगह बताइए Punjab में जहां नशा बिकना बंद हो गया हो। ये मेरा चैलेंज है, डायरेक्ट चैनल चैलेंज है चरणजीत सिंह चन्नी साहब को। चन्नी साहब एक कॉम्प्रोमाइज्ड चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने नशे के सौदागरों के साथ कॉम्प्रोमाइज कर लिया है और पचहत्तर पच्ची के हिस्सेदार भी हैं, जिसके तहत आज वो नशे की एफआईआर के एक भी बंदे को, एक भी शख्स को गिरफ्तार नहीं कर रहे और ना ही करेंगे। इनकी ना इच्छा है, ना मंशा है, ना इनके पास पॉलिटिकल विल है।